आप सभी का यमके शाहों क्लासिस में स्वागत है। आज ये लूशेंट जो वस्तनिष्ट शामानि ज्यान चलना है उसका छठा लेक्चर है। जो भारतिय राजव्योष्था ने इंडियन पॉल्टिपर आधारी थे। इसमें लगभग में हम सभी लोग 52 MCQ को सालब करेंगे और इसमें जो छोटे चैप्टर दो हैं एक तो सम्विधान के भाग हम लोग देखेंगे और दूसरा देखेंगे सम्विधान की अनसूचिया तो सम्विधान के भाग और सम्विधान के अनसूचिया ये दो चीज़ों क को सब्सक्राइब लाइक शियर जरूर करें देर ना करते हूं वीडियो को शुरू करते हैं इसे पहले मैं बता देना चाहता हूं कि NCRT शार्शंग्रा महिस बढ़नवाल की जो है इंडियन जेगरफी और इंडियन पॉलिटी यह कंप्लीट हो गया है प्लेलिस्ट बनी हुई है तो जो लोग ना देखे हूं वो चैनल पर जा करके देख सकते हैं और चुकि इंडियन पॉलिटी कवर हो गया इसलिए अब वन लाइनर आप कंप्लीट करें उसके बाद आप एंसे क्यों करें जिससे आपके अंदर एक थोड़ा कंपीडेंस बढ़े और आप कोस्चन आसानी से कर सकें तो देर ना करते हो वीडियो को शुरू करते हैं और कोस्चन बहुत इंपोर्टेंट है एक कोस्चन सारे पूछे ग करना है तो हम चारो आप्शनों को नहीं पढ़ेंगे आप लोग भी अपने आप गेस करिए और फिर देखिए एक सिकन का हर क्वेश्चन में आपको समय मिलेगा और फिर क्वेश्चन को आप दिक करिए कि कहां तक आप कांफिडेंस के साथ कितने कुष्चन आपके सही हो र अगला दो नंबर कोश्चन कहरा है कि संबिदान के किस भाग में संसोधन की परकिरिया का उलेग किया गया है किस भाग में पेर इंपॉर्टन कोश्चन है यह और इसमें जो है शंबिदान के भाग जो है दो नंबर है दो नंबर का राइट आपसन सी अर्थात शंबिदान भाग बीस में संबिदान के जो संसोधन की परकिरिया है वहां संबिदान के भाग बीस में इसका उलेग किया गया है इस ताथ से दूसरे का राइट आपसन सी हुआ तेन नंबर कोश्चन कहरा है कि स इसका जो राइड आप्शन है आप लोग भी केस करें ये ये यूपी पीसेश 2016 में कॉश्चन पूछा गया है तो संभिधान के भाग 9 में संभिधान का जो भाग 9 है उसमें पंचायती राजव्योष्था को पंचायती राजव्योष्था संबंधी जो प्रावधान है वो दि दिए गये हैं कोश्चन बहुत ही इंपोर्टेंट है अगला कोश्चन कह रहा है कि शंभिधान के किस भाग में आस्थाई संकर्मन कालीं बिसेश उपबंधों का प्रावधान किया गया है इसका जो राइट अप्शन है वह सी है भाग 11 में 5 नंबर कोश्चन कि हमारे संभि भाग भाग पुछ रहा है शवाल यहां से आते हैं यह भी कोश्चन पूछा गया उपीपीशेस 2014 में तो 5 का जो राइट अप्शन है वह नो नो भाग नो ए अनि भाग नो में जो है पंचायद बनाने की परकल्पना की गई है तो इस हिसाब से इसका राइट भीकल्प होग अब इमने बताया नगर्पालका जो पंचायद से समभ्णत है वो नो अगलर्पालका से समभ्णत है वह से संसे इपकल्पनाने किस भाग में नीत निदेशक तत्तों का उलेख किया गया है जो हमारे नीत निदेशक तत्तों है इनका उलेख किया गया है सम्मिधान के पूछरा किस भाग में तो साइट सेवन का जो राइट आपसन है वो सम्मिधान के चतुर्त भाग में चौथे भाग में नीत निदेशक तत्तो का उलेग किया गया है आप लोग कमेंड करके बताएं कि जो नीत निदेशक तत्तो हैं वो सम्मिधान में जो हमारे सम्मिधान में लिया गया वो किस देश से लिया गया है चुकि इससे पहले वाली वीडियो में हमने सारा कुछ कवर किया है आठ नंबर कोश्चन कह रह इसका जो right option है वो यह है शंग और राज छेत्रों का जो उलेक किया गया है वो सम्मेधान के भाग एक में किया गया है इसलिए किस हिसाब से जो right option है वो आप लोगों को चूच करना है एससी 2015 में question पुछा गया है इसका nine का जो right option है वो यह है भाग तीन में जो है मूल अधिकारों का उलेक किया गया है सम्मेधान के भाग तीन में इसकी साथ से right option होगा next question भारतिय नागरिको के मूल करतबो का व्योरन भारतिय नागरिको के मूल करतबो का जो व्योरन है वो सम्मेधान के किस भाग में दिया गया है चार option दिये हुए है right option आपको चूच करना है और ये भी UP, CCS 2013 में question पूछा गया है तो ten number का जो right option है वो भाग 4 का भाग चारका में मूल कर्तबों का उलेक किया गया है धियान दखियेगा और इसे पहले भी जो कोश्चन आया था भाग तीन में भाग 3 में मूल अधिकारों का उलेक किया गया है और भाग 4 में मूल कर्तबों का उलेक किया गया है। इसेशाबं ते 10 का right option भी होगा। 11 नॉम्बर कोश्शन कहा है कि भारत के सम्मिधान के भाग चार भाग चार किसके बारे में बताता है 4 ऑपसन में आपको राइट आपसन चूच करना है 11 का जो राइट आपसन है वा स्वाज सी है इसका जो right option है वह भाग 5 भाग 5 में शंग की जो कारिपाल का की व्याख्या है वह सम्मिधान के भाग 4 में इसका उलेख किया गया है अगला question कह रहा है 13 number इस सम्मिधान के किस भाग में नागरिक्ता का उलेख है बेरे बेरे important question है जो सम्मिधान के किस भाग में नागरिक्ता का उलेख किया गया है आप लोगों को चारो आप्सन में से आप जेस करके बताएं कौन सा है भाग 2 right option B 13 का B नागरिक्ता का उलेख है भाग 2 में सम्मिधान के भाग 2 में नागरिक्ता का उलेख किया गया है चौदा नंबर कोश्चन जो की बहुत इंपोर्टेंट है UPP से 2011 में पूछा गया है पहरा सूची 1 को सूची 2 के साथ मिलान करिए और यहां से देखिए PCS में ऐसे कोश्चन तो आएंगी अगर मान लिजे UPP या One Day Exam कोई दे रहे हैं तो यह चार कोट तरीके से नहीं पूछी जाएंगे आठ भारते सम्मेदान भाग 4A और भारते सम्मेदान भाग 9A अब देखिए 9 नौ जो है पंचायद से और 9A यह नगरपाल का से संबंदित हैं तो A का तीन और D का दो A का 3 और D का 2 यानि अगर eliminate दिया जाए अगर खाली आपका एक तयार है A वाला तो सही है कि मारते समिधान भाग 9 का उलेख 5 से संबंदित है तो अगर एक भी सही कर देते हैं तो बागी आपके तीनो question eliminate हो गए यानि तीनो गलत हो गए आपका right option एक भी पता है तो आपका ये question हो जाएगा और ये question पुछा गया 2009 में तो इस हिसाब से इसका जो right option होगा वो ये होगा यानि A 9 भाग 9 का उलेख 5 से है और भाग 8 का जो संबंद है वहाँ संग 666 से है और भारते समिधान भाग 4A तो जो 4A का जो संबंद है वहाँ मूल करतब से है और भारते समिधान 9A 9A का संबंद नगर पाल का ये सिसाब से right भी कल आपका A हुआ तो ये था संबंदान की भाग संबंदान की भाग से संबंदी था जो कि बहुत important है यहाँ से एक नए question बनते हैं अब चुकिए चैप्टर छोटा था इसे के साथ हमने एक चैप्टर और लिया है और वह है संबंदान की अनसूचिया तो संबंदान की अनसूचिया से संबंदित question देख लेते हैं लोग और ताकि यह दोनों कबर हो जाएं जितनी जल्दी हमारा complete हो जा रहा है उतनी जल्दी हम दूसरी टाप उपर पहुँच जाएंगे तो अगला कह रहा है कि बर्तमान बर्तमान में भार्टे संबंदान में कुल कितनी अनसूचिया है इस समय अगर देखा जाए तो इसका जो right option हुआ उसी हुआ पहले आठ अनसूचिया थी दो नंबर question करा कि संबंदान सबाकि प्रारूप शमित जो बनाई गए थी प्रस्तुत प्रारूप संबंदान में कितनी अनसूचिया थी जब प्रारूप स प्रारी थी 10 नंबर question करा करा कि समय आठ प्रारूप संब्हात इससे अनसूचिया कितनी अनसूचिया थी थी जब और क्रोष्जन में कितनी अन्सूचिया थी। right option ये हैं 5 नंमर कोश्चिन 5 नंमर कहरा है कि कि प्रस्मिदान से छॉदंस जोड़ा गेja very, very important नवी अंसूचि yand brush-수 ko पहले आठ अन-set color liff तो ये पहला समिदान संसोथन हुआ था और पहले समिदान संसूथन के तहर है इन रवी अंसूची जोड़ी गई और कब हुआ था यह हुआ था उनीशव क्या होनिया है अगला शीक सी नमीडों को जोड़ा गया था आपיים पार या पिंजा तो नवी अन्सूची जो जोड़े गई पहला संविदान संसोधन हुआ था उसके तहर जोड़ा गया और 52 संविदान संसोधन के तहर जोड़ा गया जोकि वह 980 में हो इसमें 10 वी अन्सूची को जोड़ा गया चेवर नम्र कोइशन है कि 73वा सम्मिदान संसोधन अधिली जोड़ी गई जब 77वा सम्मिदान संसोधन हुआ उस 사व में कौनसी अंसोची जोड़ी गई तो इसका जो Right Option है mister even 17जी कि तहर इसे जोड़ी गई 11 उसीन अग्ला है 74 संमिदान संसोधन अधिली आधियन, भार्यवाम संव्हदान में कौन सी अंसूची जोड़े गई, तो चोहत्रवा संसौधास संसोधर आधियन के तहब यह क presupर है dawft पभण मिलाकर करके बर्टमाल में बारा अंसूचियां नटर नमर कहता है कि संभिदान के तीथी अंसूची दिती अंसूची का जो संबंद है वो महत्मूर्ट पदा दिकारियों के बेतन से संबंद दीत है यानि 9 का राइट आपसंडी होगा दस नंबर कोश्चन कह रहा है दस नंबर कोश्चन कह रहा है कि भारत संग में शामिल राज और संग सासी छेक्रों का उले भाते संबंदान के पहली अंसूची में है यारा नंबर कोश्चन कह रहा है कि राष्टपती राज्यों के राज़्चवाल शर्वोच नियाले उच नियाले के जो नियाधीस हों है और संसत अथा राजविधान मंडल के अधकारी भारत के नियंत्रा रहों महालिखा परिच्छर आद का वेतन के संबंद में जो प्रा कि नियाधीस संसत विधान मंडल के जो अधकारी हैं भारत के नियंत्रा महालिखा परिच्छर आद के वेतन के संबंद में जो प्रावधान है वो शंविधान के दूसरी अंसूची में है यारा का जो राइड अप्सन है वह आपका बी है चलिए बारा नंबर कोश्चन संब्रा के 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 संब् एक अन्षिद या अन्सूची का संबंद शौशासी जिला पर्षदों से है तो चारों विकल्प में जो आपका राइड विकल्प है वसी है छटी अन्सूची से संबंद है इसका ये सीडियेस 2016 में कोश्चन पूचा गया है पंदरा नुमर कोश्चन कह रहा है कि भारतिय संव में जितने भी बाइस भासा हैं उनको जो राजभासा का दरजा परदान किया न सभिकत के अंतरगत शामिल किया गया है शोला नंबर कोशन 17 नमबर कह रहा है कि किसी अधनियम कोश्व नियाले में श्म और उसकी वाइदता को किसी नियाले में चुनोती नहीं देजा सक्ती ऐ कि आठारा नमबर कोशन कह रहा है कि राज के आरचन विध्यक को नवी अंशुचे मेंसुचि में सामिल किया गया इसी राज के जो आरच्छन भी देख हैं उनको नवी अंसूची में सामिल किया गया और वो राज आपको बताना है तो अठारा का जो राइड आपसन है वो आपका ए है तमिलनाडू राज वन इस नमबर कोश्चन कहे रहा है कि हाल ही में आनपरदेश से अलग कर एक नए राज जो तेलंगाना का गठन हुआ इससे भारतिय समिधान की किस सूची में परिवर्तन किया गया तो जब भी कोई नए राज का गठन होता है तो किस अनसूची का परियोग किया जाता है और वो अनसूची है अनसूची एक किसी राज की सीमा बढ़ानी है या राज में परिवर्तन करना है तो अनसूची एक का परियोग आप करेंगे यह अनसूची एक में ही परिवर्तन किया जा सकता है यह भी ससी 2015 में कोश्चन तो 20 ५ नुम्बर का जो राइट अपना है वह आपका सी है दस्वी अंसूची में दल बदल विरोधि संबंदी जो है विर्ण दिया गया है तो दल बदल विरोधि जो अंसूची कई बार यह आरो यारो में भी पूछा गया question को नेक्स कोश्चन देखते हैं कि अगला कोश्चन कह रहा है कि 67XD tbz qta siya complacentrice किसे यह संबंदित अभी आ गया तो यह das नमबर क Denike कि संबंदित है दलबदल वर आनून से अठ्था है यह आपका होगा कि किस राज में लागू नहीं होती है, चार आपसन में, आपका जो राइड आपसन है, वो D है, मडपुर, मडपुर राज में, छटी अनसूची लागू नहीं होती है, ये भी MPPCS 2004 में पुछा गया है, और 21 नंबर जो है, 36 गर PCS में पुछा गया 2012 में, तेरा नंबर कोश्च अनसूची, अस्टम अनसूची, नवम अनसूची, तो जो अस्टम अनसूची है, देखे, ये भासा से संबन दीत है, आठी, ठीके, तो B का दो, B का दो, अब यहाँ पे, B के दो, A विकल पर और D है, तो X के मतलब B आपका Eliminate हो गया, और C आपका Eliminate हो गया, B और C शे ये भासा से, जो आठी अनसूची, जो C का है, इसमें जो C है, अस्टम अनसूची, अस्टम अनसूची ये राजभासा से संबन दीत है, तो अस्टम अनसूची राजभासा से संबन दीत है, अर्धात, इसका जो है, इससे संबन्द होगा, C का विकल्प तीसरा, तो C में ती पंचम अनसूचि इसमें जो है चातुरत अंसूची का जो संबंध है वहां है आपके राजभासा से चातुरत अनसूची का संबंध राजभासा से और जो अस्टम अंसूची है, यानि सस्ट अंसूची, अस्टम अंसूची का जो संबद है C, C का जो संबद है, वो भासा से है, तो C का दो हुआ, और A का हुआ 3, तो A का 3 और C का हुआ 2, A का 3 और C का 2, इसे साब से आपका पहला अविकाभ eliminate हुआ, दूसरा eliminate हुआ और तीसरा आपका चवता आपका eliminate हुआ इस इसाब से कर देखा जा तो तीसरा C वाला भी कल्प सही है इसमें क्योंकि नवी अंसूची का जो संबंध है वह डी का भूम सुधार से संबंधित है और जो सच्ट अंसूची है इसका जो संबंध है वह जन जाती है छेतर से संबंधित है इससाब से A का 3, A का 3 और B का 4 तो इससाब से आपका इसमें C विकल्प आपका शही है तो इसका C विकल्प सही है 23 का C और 24 नंबर कोश्चन 24 नंबर भी कूट पर ही आधारित है इसको देखते हैं सूची फर्ष्ट सूची से सुमेरित कीजिए सूचियों में दिये गए नीची से उतर का चैयम करना सूची फर्ष्ट अंसूची से अंसूचिया है और सूची से कंड में संबंधित भी से दिया हुआ है तो अब आपको जो है राइट आप संचूच करना है देखिए जो आठवी अंसूची का संबंध है वह किस से है तो आठवी अंसूची का जो संबंध है वह राश्टिये राजभासाओं की सूची से अर्थात एका विकल्प तीन हुआ अब एका तीन हुआ त तो A, A के तीन, C हो सकता है या D हो सकता है, अर्थात A और B eliminate हो गया, A, B तो करता ही नहीं हो सकते हैं, अब अगला देखते हैं, नवी अन्सूची का जो संबंद है, नवी अन्सूची इस अधिनियम में समर्यत अधिनियम नियाले कि अधिकार छेत के बाहर है, नवी दूसरा यहां सही है, यानि D में, तो C भी eliminate हो गया, अब इसका जो right विकल्प वो D होगा, अब A का 3 हो गया, और B का हो गया first, और C, दस्वी अन्सूची का संबंद दल बदल से हो गया, और 11 ही अन्सूची जो संबंदी थे हो, पंचायत राजव्योस्ता का प्रावदान से संबंदी थे, इसलिए इसका जो भी कल्प होगा, 24 का right विकल्प D होगा, दोस्तों यह quote वाले question, UPPCS, RO, RO में ज्यादातर question आते हैं, आगला question देखे 25 नमबर कह रहा है, कि परसासनिक उपबंद तथा संबंदी संबंदान के अन्सूचियों के संबंद में, सूची first और तरगा चुनाओ करें, सूची first परसासनिक उपबंद है, सूची सिखन अन्सूचियों से संबंदीत है, तो अब इसमें देखते हैं, जो 25 नमबर है, इसमें कह रहा है, कि असम मेगाले तिरपुरा और मिजोरम के जन जाती है, जो छेत्र हैं, इनका संबंद किस से है, तो ज जा मर्तिशूची और राज है, संसूची और अगला जो एक का चार हो गया, तो एक के चार में दो सही है, अर्थाद ये नहीं हो सकता, और डी नहीं हो सकता, अब इसका एक चार ये के लियर हो गया, और बी कहरा, आखिल भारतिये जो सेवाएं हैं, इसका संबंद A का 4 से पहला 1 का हो गया 46 अंसूची और फिर B में देखते हैं अखिल भारट के जो शेवाएं हैं इसका जो संबंद है वह 7 अंसूची से बी का हो गया 3 चार और 3 यानि A नहीं हो सकता और D नहीं हो सकता अब हमें B और C में जो है गेस करना है अगला कह रहा है C भारत का नियंत्रण यो महा लेखा जो परिच्छक है इसका संबंद दूसरी अंसूची से बेतन भत्तों से तो C का फस्ट C का फस्ट उसमें बी वाले में इस हिसाप से इसका जो राइट आप्सर होगा हुआ B होगा इस हिसाप से चार तीन एक दो अर्थाद B विकल्प आपका शही है अगला है 26 नंबर कोश्चन कहह रहा है 26 नंबर कोश्चन यह है, पैरा कि भारत के शंबिरान की अनसूचिया था उनके विशे से संबंधित की गुमों में कौन एक सही सुमेलित नहीं है, नहीं वाला हमें गेस करना है अनसूची और विशे, आठवी अनसूची इभासा से संबंधित है राइट है, दूसरी राजसभा में अस्थानों के आवंटन से, दस्वे अनसूची दल बदल ये भी राइट है, चौती अनसूची राजसभा के अस्थानों के आवंटन से ये भी सही है, तो इसका जो राइट आप्सन सही नहीं है वो भी होगा, दूसरी अनसूची का जो संबंध वो सपतियों संबंद है वहां पंचायती राज से संबंद है इसका राइड विकल्ब एक होगा अटाइस नमर कोईश्चिं निम्लिकिन में इसे कौस एक लिए में earlier अस्फान साही वरनाइन करता है चवकी यफन करता है वह 910 विकल्ब दिये हुए है इसका जो डी है इसमें राजसभा के अस्थानों के आवंटन से संबंधित उपबंध अंतर नहीं थे हैं क्योंकि चौती अंसूची का जो संबंध है वो राजसभा में जो राजसभा के अस्थानों से संबंधित है और इसी सहाथ से जो 28 है इसका राइड भिकल्प डी होगा 31 स्याम कहा रहा है की सूच्छी फश्ट सूची सिकनं का समेलित करना है सूची फश्ट सूची सिकन्हीं में परसास्ने को बंद है, सूची सीकन में समबंधित अन्सूचिया है तो राज यों केंदर राज यों केंद्र का जो शंबंद है वह किसे का उलेक कहा होता है महात्पूर्ण पदा धिकारियों के वेतन भत्ते सी है विभिन पदों के लिए पड़ और वोपनेता इशपत और चौथा है राजसभा में राजवा केंद्र सासित परदेशों के अस्थानों का जो आउंटन है वह किसे संबंदित है तो राजवा केंद्र सासित परदेशों का जो उलेक है वह चौथी अंसूची में है और चौथी अंसूची नहीं राजवा केंदर सासित पर्देश का जो उलेक है वह आपके राजवा केंदर सासित पर्देश का जो उलेक है वो पहली अंसूची में है दूसरा देखते महात्पूर्ण पदाधिकारियों के बेतानियों भत्ते जो है वह दूसरी अंसूची से संबन्दित है विभिन पदों के लिए पाद यूम गोपनेता की जो सपत है वह तीसरी अंसूची के अंतरगत है और राज सभा में राजवा केंद सासित परदेशों की जो अस्थानों का वंटन हो चौती अंसूची से सुमने तो इसका जो राइड विकल एक दो तीन चार एक दो तीन चार यानि राइड विकल्प आपका डी होगा और डी विकल्प इसका शही है नेक्स कोस्चन नेक्स कोस्चन देखते हैं तीस नंबर कह रहा कि भाते संभिदान में निम्न दी गए अंसूचियों में कौन से अंसूची राज के नामों की सूची योम राज छेत्रों का ब्योरा जो है देती है तो चार विकल्प में आपका राइड विकल्प होगा पहला यानि ए विकल्प पहली अंसूची ये युपीप से 2014 में कौस्चन पूछा गया है धियान रखिएगा वन लाइनर टाइप का ही है कोस्चन लेकिन ये पूछ लिया है ये पहली अंसूची से सम्मा आपका ए है पर्थम शंसोधन के द्वारा जो है नवी अंसूची में परिवेतन किया गया अगला है 32 नंबर की यद भारत संग को नए राज का सिर्जन करना हो तो शंबिधान के निमलिखित अंसूचियों में से किस एक को अवस शंसोधन किया जाना चाहिए तो 32 का जो राइट अपसन है दोस्तों वो है पहली पहली अंसूची में संसोधन किया जाना चाहिए ये आएस 2001 में कोशन पूछा गया है 33 नंबर कोशन कहरा कि निमलिखित में से कौन सा करतन संबिधान के चातूर्थ अंसूची को सही-सही वरणित करता है चारों विकल्प में आपको राइड विकल्प चूच करना है और इसका जो राइड विकल्प है वो भी है कि यह राज्यों के परिशत में शीटों के बटवारा करता है यह चोथी जो अन्सूची है चोथी अन्सूची का यह राज शित्रों के पर्षद में शीटों का बटवारा करती है चोथी अन्सूची फिर तो इसमें जो है, आप देखिए, जो question दिया हुआ है, कि केंद योम राज्यों के मत विधाई, जो शक्तियों का वित्रण है, उसका संबंद किस से हैं, तो उसका संबंद शात्वी अंसुची से है, भासाओं का जो लेक क्या गया है, वो आठवी भासा में है, अतार B का दूस पूसरा है, भूम सुधार योम अदिगरहन सम्मंधी जो अधिनियम बनाएगे हैं, वह किसमे हैं, वह नवियन सुची में हैं, और दल अगला जो कोश्चन है 35 नंबर उसमें एक रहा कि भारत के संविधान के किस अंसूचे में विभिन राज्यों में अंसूचि छेत्रों के परसासन और नियंतरण के लिए विशेश उपबंद किया गया है आई इस 2008 में कोश्चन पूछा गया है तो 35 का जो राइट आपसन है व नहीं है नहीं पूछ रहा है कि नहीं कौन सी अंसूची नहीं जोड़ीगी आठवी अंसूची नवी अंसूची दस्वी अंसूची और 11 अंसूची तो देखें नवी बाद में जोड़ीगी दस्वी बाद में जोड़ीगी 11 बाद में जोड़ीगी इसका जो 36 का जो में क्रितकारी दिया हुआ सुचे सिकेंड में सपत्या प्रतिग्यान दिया हूँ भारत का राष्टपती शर्भोचने आले के जज शंसत का सदस्ट शंग के मंत्री तो इस पूट के टाइप में क्वेश्चन है इसको हम लोग देखते हैं इसमें कौन सा विकल्ब शही है तो यह भारत की संबिधान के प्रतसर्दायो निष्ठा रखता है अर्थात जो एका संबंध है वो थिरी से है फिर सरवोचने आले के जो जयज होते हैं तो एक असंबंध त्यी से का मतलब ए भी सही हो सकता है और सी भी सही हो सकता है यानि बी आपका इलिमनेट हो गया और डी लोग दिखे देखे बी जो सर्वोच नियाले के जज होते हैं, तो सर्वोच नियाले के जज, जज का जो संबंध है, वह किस से है, वह संबिधान और बिद की मर्यादा बनाए रखने से है, तो बी का चौता होगा, और बी में चार कहां कहां है, बी में चार आपके ए में भी ह तो फिर अभी यहां से भी clear नहीं होगा, चुकि B में भी 4 है, और A में भी 4 है, और B में भी 4 है, अगला point देखते हैं, कि संसत का जो सदस है, जो संसत का सदस है, उसका संबंद करतबों के निश्णा पूर्वक निर्वाहन से है, यानि C का जो संबंद है, वो 2 से है, तो C का ज तो एक, अर्थात A का जो संबंद है, वो 3 से है, B का संबंद 4 से है, और C का जो संबंद है, संसत का सदस, इसका जो संबंद है, करतबों के निश्णा पूर्वक निर्वाहन से, और जो संग के मंत्री है, वो सुचना की गोपनियता रखते हैं, इस साथ से हमारा 37 है, इसका राइड विकल्प हुआ शी, लास्ट कोश्चन और यह आईस 1997 कोश्चन पूछा गया है, लास्ट कोश्चन बीपीएसी 2015 कोश्चन पूछा गया है, इसमें देखते हैं, कि भारती संभिधान का कौन सा प्रावधान है, जो दल वदल, दल वदल निरोध से संबंद रखता है, अनुषिद 105, दसवी अनसूची, आठवी अनसूची या इन में से कोई नहीं, तो राइड का आप लोगों को पता हो गया होगा, कि जो 38 है, जो राइड विकल्प है, वो दसवी, दसवी अनसूची का जो संबंद ही है, वो दल वेदल विरोधी कानून से संबंद है, वी प कबर करने की कोशिती है, और वीडियो को लाइक, सियर और सब्सक्राइब जरूर करें, और आगे जैसे वर्ड जागरफी कंप्लेट होता है, तो वर्ड जागरफी के बाद में हम ये सोच रहे हैं कि एक जो है परियावरानियों पारश्थित की बहुत छोटा चैप्टर है, उसको दो, तीन, चार वीडियो में, तीन वीडियो में लगभग में कबर हो जाएगा, उसको कंप्लेट करके, फिर एक वीडियो साइंस की, और जो जो टॉपिक कंप्लेट होगे, उसके MCQ, आप लोगों को कम से कम पढ़ड़े दो, तीन लेक्चर मिल जाया करें, तो मिलते हैं दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए, नमस्कार जायेंद,